जय हिंद दोस्तों welcome to my YouTube channel. दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका। आज हम लोग एक्सेल्स में data entry वर्क कैसे करते हैं, इस एक्सेल्स में data entry वर्क के कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स एंड ट्रिक्स हम लोग सीखेंगे। तो चलिए दोस्तों एक्सेल्स को हम यहाँ से ऑन कर लेते हैं और इसमें data entry वर्क करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट टिप्स क्या होते हैं, तो वो तो सबसे पहला जो टिप्स है वो है आपका बॉर्डर। क्योंकि जब आप data entry वर्क करते हैं तो बॉर्डर में इसकी काफ़ी ज़रूरत होती है। बिकॉज आप क्या करते हैं ना, व्यू ऑप्शंस में जाते हैं, ग्रिड लाइन पे क्लिक कर देते हैं तो ये बॉर्डर बिल्कुल गायब हो जाता है, कहीं से भी कोई बॉर्डर यहाँ पे शो नहीं करेगा। बिल्कुल excel का पेज एम एस वर्ड जैसा बिल्कुल फ्रेश शो करेगा। लेकिन अगर आप जितना एरिया में अगर वर्क करना चाहते हैं, data entry के लिए कोई रिपोर्ट बनाना चाहते हैं, उस एरिया में आप बॉर्डर दिखाना चाहते हैं तो एरिया को आपको सेलेक्ट कर लेना है, फिर जाना है होम बटन पे। होम बटन पे जाने के बाद दोस्तों आपको एक ऑप्शन दिखेगा बॉर्डर का, यहाँ पे। तो यहाँ पे बॉर्डर ऑप्शन में जाएंगे दोस्तों और ऑल बॉर्डर अगर क्लिक करते हैं दोस्तों तो ये टोटल्स में बॉर्डर आपको कुछ इस तरह से दिख जाएंगे। अगर दोस्तों आप सिर्फ आउटसाइड से करना चाहते हैं तो दोस्तों बॉर्डर आप आउटसाइड से भी कर सकते हैं। इसके लिए कंट्रोल प्लस जेड प्रेस करना है और यहाँ से बॉर्डर पे जाना है, सॉरी बॉर्डर पे जाना है ये छोटा सा पॉइंट पे, और यहाँ से आपको आउटसाइड बॉर्डर सेलेक्ट करना है दोस्तों। तो ये चारों तरफ से बॉर्डर आपको यहाँ पे दिखाई दे देंगे। तो इस तरह से दोस्तों हम यहाँ पे बॉर्डर का यूज़ कर सकते हैं, इस्तेमाल कर सकते हैं, बॉर्डर पे वर्क कर सकते हैं। अगर दोस्तों खुद से बॉर्डर खींचना होता है तो यहाँ से ड्रॉ बॉर्डर का इस्तेमाल करेंगे दोस्तों, और जैसा भी बॉर्डर आपको यहाँ पे ड्राइंग करना होगा वैसा खुद से आप खींच सकते हैं, जितना आपको लाइनिंग चाहिए, जितना आपको कॉलम्स चाहिए और जैसा डिज़ाइन उसमें करना है उस तरह का डिज़ाइन हम यहाँ पे कर सकते हैं दोस्तों। तो ये बॉर्डर हम दोस्तों खुद से भी कर सकते हैं। फिर हमें क्या करना होगा, एक बार बाहर क्लिक करना होगा, ये बॉर्डर बन करके आपका रेडी हो जाएगा। तो दोस्तों data entry वर्क में बॉर्डर काफ़ी इंपॉर्टेंट ऑप्शंस होते हैं, इसकी ज़रूरत काफ़ी ज़्यादा होती है। अब अगला दोस्तों हम वर्क जानेंगे, वो जानेंगे मर्ज एंड सेंटर के बारे में कि अगर मान लिया जाए कि ये चारों तरफ से जो लाइनिंग आपको दिख रही है, अगर इस लाइनिंग में कुछ एरिया को मर्ज कर देना होता है तो देखिए मर्ज हम लोग बहुत तरीके से करते हैं। जैसे इस एरिया को सेलेक्ट किए दोस्तों और डायरेक्टली हम मर्ज एंड सेंटर पे अगर हम क्लिक करते हैं यहाँ पे तो वो कुछ इस तरह का मर्ज करता है। अगर हम इस एरिया को फिर से सेलेक्ट करते हैं, मर्ज एंड सेंटर पे जाते हैं और मर्ज अक्रॉस पे क्लिक करते हैं दोस्तों, तो देखिए कुछ इस प्रकार का ये मर्ज करता है। तो दोस्तों आपको मर्ज कैसे करना है आप यहाँ से डिसीजन ले सकते हैं। एरिया सेलेक्ट करेंगे दोस्तों और अनमर्ज ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो ये आपका अनमर्ज हो जाता है। और सेलेक्ट एरिया करके अगर मर्ज सेल पे भी क्लिक कीजिएगा दोस्तों तो वो फर्स्ट वाला ऑप्शन के जैसा ही काम करता है, वो भी एरिया आपका क्या कर देगा, मर्ज कर देगा। फिर से आप जाएंगे यहाँ से अनमर्ज कर देंगे दोस्तों, फिर नॉर्मल हो जाएगा। तो दोस्तों data entry वर्क में जो है मर्ज और अनमर्ज ऑप्शंस भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, ये काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल किए जाते हैं। उसके बाद दोस्तों हम अगले टॉपिक की तरफ चलते हैं, रैप टेक्स्ट की तरफ। ये data entry में रैप टेक्स्ट का इस्तेमाल जो है कि बहुत ही ज़्यादा किया जाता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैंने एक नाम लिखा, M A N I S H space K U M A R. अब ज़रा इसको देखिए, किसी तरह से किसी एंगल से भी अच्छा लग रहा है, नहीं लग रहा है, बिकॉज ये जो है कि आपका सेल तोड़ करके आगे पहुंच गया है। अब आप कहेंगे कि इस पर डबल टैप करेंगे यहाँ से तो ये एडजस्ट हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा, लेकिन मुझे ऐसा करना नहीं है। मैंने आपको बता रखा है कि एज के यहाँ जो जगह है, इस जगह के बाद मुझे यहाँ एरिया लेना ही नहीं है, इसको एक ही सेल में एडजस्ट कर दीजिए, ये एरिया मेरा ज़्यादा करना ही नहीं है। तो उसके लिए रैप टेक्स्ट ऑप्शन ही एक ऑप्शन है जिससे आप कर सकते हैं। जैसे ये मनीष ऊपर और नीचे कुमार उसी सेल में एडजस्ट हो जाएंगे। हम इसको सेलेक्ट करेंगे, रैप टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, वैसे ही ये आपका मर्ज हो जाएगा। लेकिन फिर भी ये देखने में बिल्कुल अच्छा सा नहीं लग रहा है, इसके लिए हमें यह सेंटर करना होगा दोस्तों। अब जा कर के ये परफेक्टली आपको अच्छा सा दिखने लगेगा। तो दोस्तों data entry वर्क के लिए ये रैप टेक्स्ट ऑप्शन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसका बेहद इस्तेमाल किए जाते हैं। अब दोस्तों data entry वर्क में जो चौथा ऑप्शन है, नेक्स्ट ऑप्शन है, वो कौन सा है जो सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किए जाते हैं? तो दोस्तों data entry वर्क में जो अगला ऑप्शन है हम लोग का वो है शॉर्ट। शॉर्ट ऑप्शन का इस्तेमाल दोस्तों बहुत ही ज़्यादा किया जाता है। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने एक नंबर टाइप किया, राइट। अब दोस्तों मैं आपको बोलूँ कि इसको असेंडिंग ऑर्डर में आप सजा दीजिए तुरंत। तो असेंडिंग ऑर्डर में सजाने के लिए हमें करना क्या होगा, एरिया को सेलेक्ट करना होगा, यहाँ से शॉर्ट पे क्लिक करना होगा और स्मॉल टू लार्ज पे क्लिक करना है दोस्तों। ये ऑटोमेटिक अटेंडिंग ऑर्डर में आपका सज जाएगा। अगर इसको डिसेंडिंग करना है, अब हम आपको बोले कि इसको उल्टा सजा दीजिए, तो फिर से सेलेक्ट करेंगे, शॉर्ट पे जाएंगे और लार्ज टू स्मॉल कर देंगे, ये उल्टा सज जाएगा। ये दोस्तों नंबर पे ही नहीं, ये टेक्स्ट पे भी काम कर सकता है। जैसे मान लिया जाए ए बी सी डी हम यहाँ पे टाइप कर रहे हैं दोस्तों, और यहाँ पे हम आपको बोले कि इसको दोस्तों असेंडिंग ऑर्डर में सजा दीजिए, तो तुरंत आप इसको क्या करेंगे, सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद क्या करेंगे हम लोग, इसको सेलेक्ट कर लेते हैं दोस्तों, और सेलेक्ट करने के बाद हम तुरंत जाएंगे फिर से शॉर्ट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, यहाँ से ए टू जेड पे, तो ये असेंडिंग ऑर्डर में आपका सज जाएगा। फिर यहाँ पे जाएंगे और जेड टू ए करेंगे दोस्तों, तो ये डिसेंडिंग ऑर्डर में सज जाएगा। तो दोस्तों शॉर्ट ऑप्शन का इस्तेमाल भी काफ़ी ज़्यादा होता है। अब अगला टॉपिक हम बताने वाले हैं इसमें data entry वर्क के लिए, जिसका नाम है फॉरवर्ड पेंटर। फॉरवर्ड पेंटर का भी इस्तेमाल काफ़ी ज़्यादा data entry वर्क में किया जाता है दोस्तों। जैसा कि एक नाम लिखा हुआ है A N I L Anil, एक नाम लिखा हुआ है S U N I L Sunil, एक नाम लिखा हुआ R A S U L Rahul, एक लिखा हुआ है M A N I S H Manish, और एक लिखा है R A J U Raju. For example अब दोस्तों हम क्या करते हैं ना, इसमें अनिल नाम को सेलेक्ट करते हैं, थोड़ा सा कलर कर देते हैं, बोल्ड कर देते हैं, साइज थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं। अब जो इसका फॉर्मेटिंग जो है कुछ अलग दिखने लगा, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। अगर हम बोले कि यही फॉर्मेटिंग डिज़ाइन ये मनीष नाम को कर दीजिए, तो इसके लिए आपको करना क्या होगा, फिर से इसे सेलेक्ट, फिर बोल्ड, फिर साइज बड़ा, बहुत सारे प्रोसेस जो इसमें आपने किया वो सेम करना होगा। लेकिन हो सके पता नहीं सेम होगा या नहीं भी होगा, कलर भी चेंज हो सकता है। तो ये सिचुएशन कैसे आप हैंडल कर पाइएगा, सेम कैसे कर पाइएगा। तो दोस्तों अगर आपको सेम करना होता है, इसके लिए आपको करना क्या है, बहुत ही आसान काम है।
अनिल पे क्लिक करना है, फॉर्मेट पेंटर पे क्लिक करना है और मनीष को वैसा बनाना है तो मनीष पे क्लिक कर देना है, बस ईजी, वो same to same automatic format में दिखने लगा। तो इस तरह से अगर आपको सेम टू सेम किसी भी फॉर्मेट को करना हो तो उसके लिए फॉर्मेट पेंटर अप्लाई कर लेंगे। अगर दोस्तों हम आप बोले कि ये राजू जिस टैक्स स्टाइल और डिज़ाइन में दिख रहा है वैसे आप अनिल को कर दीजिए, कलर में अच्छा नहीं लग रहा है, तो आप इसका अपोजिट भी कर सकते हैं। पहले राजू पे क्लिक किए, फॉर्मेट पेंटर पे क्लिक किए, फिर अनिल पे क्लिक कर दिए, हो गया, सो सिंपल। तो इस तरह से दोस्तों फॉर्मेट पेंटर का भी इस्तेमाल हेडिंग वगैरह बनाने के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है कि एक हेडिंग जो आप बनाए हैं वैसा दूसरा बनाना है तो फिर बनाइए, तो ये काफ़ी ज़्यादा जो है कि आपका टाइम वेस्ट होगा। इससे अच्छा है कि आप तुरंत फॉर्मेट पेंटर का इस्तेमाल कर लें। अब दोस्तों अगला टॉपिक हम बताने वाले हैं, वो टॉपिक है आपका सर्च के नाम से। अगर कोई नाम सर्च करना होता है तो कैसे कर लेंगे। अगर ये नाम मान लिया जाए फॉर एग्जांपल, पहले हम इसको फिर से फॉर्मेट पेंटर करके नॉर्मल कर लेते हैं दोस्तों। अगर मान लिया जाए ये नाम अगर बहुत दफ़ा लिखा हुआ है, जैसे हम कंट्रोल सी करते हैं, नीचे में ला करके कंट्रोल भी करते हैं, फिर से कर्सर नीचे लाते हैं और कंट्रोल भी करते हैं, इंटर कर लेते हैं दोस्तों। तो ये जो है नाम बहुत दफ़ा लिखा हुआ है, लेकिन अगर मुझे कोई नाम खोजना होता है तो तुरंत कैसे खोजेंगे? इसके लिए हमें फाइंड में जाना होता है, क्लिक करना होता है और यहाँ पे जो नाम आपको खोजना होता है वो स्पेलिंग यहाँ पे टाइप करना होता है। तो दोस्तों हम एक नाम खोजना चाहते हैं R A J U Raju, कि इस पेज में राजू नाम कहाँ कहाँ लिखा हुआ है, तो हम यहाँ राजू लिखेंगे, फाइंड नेक्स्ट एक बार बता दिया, फिर फाइंड नेक्स्ट दूसरा दफ़ा बता दिया, फिर फाइंड नेक्स्ट तो ये तीसरा दफ़ा बता दिया। तो दोस्तों आपका राजू जितने दफ़ा भी लिखा होगा वो नाम यहाँ पे आपको शो करके बता देगा। अगला फाइंड नेक्स्ट कीजिएगा तो फिर शुरू वाला बता देगा, फिर शुरू। तो इस तरह से ये सिचुएशंस आपका लूप चलता रहेगा। तो दोस्तों कोई भी वर्ड अगर आपको सेलेक्ट करना होता है तो ये फाइंड का इस्तेमाल कर लेंगे। अब दोस्तों data entry वर्क के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जो हम बताने वाले हैं वो है क्लियर ऑल। इसका काम तो आप नॉर्मली समझ जाते होंगे कि डिलीट हो जाता है, एरिया को सेलेक्ट करके क्लियर ऑल पे जाके क्लिक कर दिए तो डिलीट हो गया। लेकिन दोस्तों ऐसा कुछ नहीं, अगर आप कीबोर्ड का भी डिलीट बटन प्रेस कर देते हैं तो यह डिलीट हो जाता है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। जब हम इस एरिया को सेलेक्ट कर लेते हैं और सेलेक्ट करने के बाद background colour, foreground colour, bold, italic और डिज़ाइन चेंज कर देते हैं। अब ज़रा डिलीट कीबोर्ड से करके दिखाइए। कीबोर्ड से तो डिलीट किए, लेकिन देखिए कुछ किस तरह का डिलीट हो रहा है। तो ये डिलीट सब कीबोर्ड का डिलीट नहीं हो पाता है। इसके लिए फॉर्मेटिंग डिलीट करने के लिए हमें ये ऑप्शन का इस्तेमाल करना पड़ता है। जैसे हम एरिया को सेलेक्ट करते हैं और पार्ट बाय पार्ट हम डिलीट करके बताते हैं दोस्तों। टेक्स्ट अलग डिलीट करेंगे, फॉर्मेटिंग अलग डिलीट करेंगे, टेक्स्ट फॉर्मेटिंग अलग डिलीट करेंगे। जैसा कि देखिए एरिया को सेलेक्ट कर लिए, उसके बाद क्या करना है, आपको जाना है यहाँ से क्लियर ऑप्शन पे क्लिक करना है। देखिए दोस्तों अगर फॉर्मेट पे क्लिक कीजिएगा तो फॉर्मेट खत्म हो जाएगा, टेक्स्ट रहेगा। फिर कंट्रोल जेड करते हैं या फिर यहाँ पे अंडू पे क्लिक करेंगे दोस्तों, ये वापस आ जाएगा। फिर हम जाएंगे यहाँ से क्लियर फॉर्मेट पे, कंटेंट डिलीट करेंगे तो कंटेंट खत्म हो जाएगा, ये आपका बैकग्राउंड रहेगा। फिर अंडू करेंगे वापस आ जाएगा। अब दोस्तों क्लियर ऑल करेंगे तो टोटल डिलीट हो जाएगा आपका, कलर्स वगैरह सब कुछ, सारे चीज़ यहाँ से खत्म हो जाएंगे। तो दोस्तों आज आप data entry वर्क में करने वाले बहुत सारे टॉपिक्स के बारे में जाना। अगर दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि इस तरह का वीडियो हम आपके लिए हमेशा लेकर के आते रहेंगे। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care, have a nice day, bye bye, thank you.